नमस्कार, मैं डॉक्टर नीती कपूर कॉशल हूँ, मैं कंसल्टर नेरोलोजिस्ट हूँ वा निपाल हॉस्पिटल पर्टयाला में तो आए जानते हैं कि पार्किंसन डिजीज क्या है पार्किंसन डिजीज ब्रेन की एक डिजनरेटिव कंडिशन है जिसमें ब्रेन में जो डोपामीन पैदा करने वाले निरॉन्स हैं वो धीरे-जीरे खत्म होने लगते हैं जिसकी वजह से डोपामीन की पैदावार में कमी आती है और उसकी कमी आने की वजे से शरीर में movement में दिक्कत आती है तो इसके symptoms क्या है इसके चार promote symptoms है First is tremors tremors यानि कि हाथों में कमपन इसके tremors को resting tremors और pinrolling tremors भी खाजाता है resting यानि कि sẽ बैठे है तब tremors होते हैं तो जैसे ही वो movement करते हैं तो जो पनारी आज़ा एक साइड में तो जटो पेयाे ह अरे खुतीन हों तो ट्यामनीर कर Sabrina se-rae आप निया कि यहाझै व झाला जब कि आप रहे होते हैं तो इसके जो गैसे हो इसमें कि पैसे संफों कि बाड़े भरे चाहिए है वह slow down हो जाती है इसमें पेशेंट का चेहा है वह मास के लाइ पारिय हो जाते है आवाज हो जाती है और चोछे acting प्लकों का जफ़कम कर जाता है और छोटे-ट्र छोटे चपे से चलने लगते हैं तीसा सिम्टम है रिजिडिडी टिडी यानी के हं अकड़ाहाद और पेशन्स के हातों पेरों में अकड़ाहट आने लगती है चौता है पोस्टल इंस्टैबिलिटी जैसे ही डिजीज एडवांस करती है पेशन्ट की जो गेट है वो इंबालन्स होने लगता है गेट को बैलन्स नहीं गर पाते है इसमें पेशन्स को और भी कुछ नो सिंटम्स ह जाती है जैसे है हम जाती है क्या है इसको कारण थी इसको बार्ति परकिंस सलाफ और तक रिजीज को आपनों सब्सक्ufferm हो है जैसे में कहाते है जिसके वज़ा से पार्किंसन रिजीज होने की जो तेंडेंसी है वो बढ़ जाती है जैसे कि एक्सपोजर तो पैसिसाइड, हर्भिसाइड और कुछ टॉक्सिंस है जिसमें MPTP, Manganese है या फिर जो लोग वेल वाटर का यूस करते हैं उनके अंदर बी देखी गई है और कुछ केसिस में कुछ जेन्टिक फैक्टर का भी रोल है तो अब हम जानते हैं कि इसको हम डाइगनोस कैसे कर सकते हैं डाइगनोसिस के लिए जनरली नेरॉलोजिस्ट आपको एक्जामिन करते है और एक्जामिनेशन करने से ही उनको पता चल जाता है कि आपको पार्किंसन डिजी मतुका है से लिए न गुछे पार्किंसन डिदी कथे Si fishing trips, करेव जनर जहीं पकिंदी में कुछ पिस्णिनली सम्टमि तो ही यह जैसे कि प्रकिंसिन को गुझ में मयादु तो या प्रोग्नोसी है या या फिरस्पाँनेंट बहुत ही डिफ्रेंट अब अब बात करते हैं तो तीन चार तरह कि दवायां है जब जनल हम लोडों से स्टार्ट करते हैं और कम मात्राग करते हैं और दोडिक्योड करते हैं। स्टार्ट करते हैं जैसे से ड्रीज्वी इड जवास होती है ड्राइब और दर्न यो से उजड़ पिर्भी की急ysz we ओए लेक्तनलाइस कि परेचिंट के आनदर दिया जाता है तो फिर पीसिंट अलगाइब दे निकाल से लेट तो अब हम बात करते हैं कि एक्सराइज और डाइट का क्या रोल है डाइट का भी बहुत इंपर्टन रोल है जितना आप बैलन्स और हेल्धी डाइट लेंगे उतना आपका जो वेल बिंग है वो अच्छा रहेगा तो ऐसे पाकिंसन के मरीजों को जो हरी सब्दियां है या कल शुद्द हाताया वाद इंपंसुखने ऐंप्यों को गशकषा भर्या का पैसेंह picky रहीं कर घ्राइज को प्रहा एंप डांत में एक्सराइज कम झाल चाहरा है तो यह से रग्लर अग्र्षाइज और सूटन हो जाता है तो अंत्मे यह काना जाऊंगी कि अगर आपके किसी रिष्टेदार या आपके किसी close relative को या family में किसी को ऐसे symptoms दिखते हैं तो आप तुरंत उनकी जांच कराएं neurologist से दिखाएं और क्योंकि जल्दी और timely treatment सार्ट करने से पेशेंट्स की जो है आगे की लाइफ काफी quality हो साथ